Hello everyone, welcome to Trending Economics. इस वीडियो में हम बात करेंगे निजी वित्त क्या होता है, जिसे इंग्लिश में प्राइवेट फाइनेंस बोलते हैं। एक था पब्लिक फाइनेंस, राजस्व, जो अर्थशास्त्र का एक विभाग होता है। इस वीडियो में हम देखेंगे निजी वित्त क्या होता है, प्राइवेट फाइनेंस। सबसे पहले अर्थ देख लेते हैं, यानी मीनिंग ऑफ प्राइवेट फाइनेंस। देखिए, निजी वित्त यानी प्राइवेट फाइनेंस से आशय ऐसी व्यक्तिगत इकाइयों की वित्तीय नीतियों यानी फाइनेंशियल पॉलिसीज और समस्याओं मतलब प्रॉब्लम्स से होता है जो सरकार के अंग नहीं होते हैं। इसका मतलब हुआ जो निजी वित्त प्राइवेट फाइनेंस होता है वो एक व्यक्ति का स्वयं का होता है या एक परिवार का होता है या एक फर्म का होता है। वो उससे संबंधित नीतियां वही बनाता है, खर्च वही करता है और जो समस्याएं आती हैं उसको वही झेलता है, वही सॉल्व करता है। सरकार का वो अंग नहीं होता है, सरकार उसे नहीं देखता है। निजी वित्त एक व्यक्ति, फर्म या परिवार का स्वयं का अपना वित्त होता है जिसे वह अपने हिसाब से प्रबंधन यानी मैनेज करता है। इसमें सरकार का हस्तक्षेप नहीं होता है। तो आपके पास जो पैसा है, धन है, जायदाद है, उससे संबंधित नीतियां आप ही बनाएंगे, उसमें कोई समस्या आएगी तो आप ही उसको रिजॉल्व करेंगे, ठीक है। सरकार का उसमें कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। अब हम परिभाषा देखते हैं, मतलब मीनिंग ऑफ प्राइवेट फाइनेंस। निजी वित्त से आशय ऐसे वित्त से है जिसे कोई व्यक्ति, एक व्यक्ति हो गया जैसे आप हो गया, मैं, परिवार जैसे हमारे परिवार का एक वित्त हो गया, कोई बजट बनाने, बचत करने और खर्चा करने हेतु तो विभिन्न वित्तीय जोखिमों और भावी जीवन घटनाओं पर ध्यान में रखते हुए प्रबंधन करता है। तो आप, आपके पास धन आया, उसको आप अपने हिसाब से मैनेज करेंगे। भाई आने वाले समय में बीमारी भी आ सकती है, तो किस हिसाब से हम सेविंग करके रखें, नीतियाँ कैसे बनाएं, अपने घर से संबंधित बजट कैसे बनाएं कि इस बार घर लेना है, महीने का राशन कितने का लेना है। तो ये जो आपका धन आपके पास है, जिससे संबंधित आपके पास समस्याएं आ रही हैं, उसको सॉल्व कर रहे हैं उस वित्त के माध्यम से, फाइनेंस के माध्यम से, आय के माध्यम से, ठीक है। इसी को हम प्राइवेट फाइनेंस बोलते हैं। इसी में, इसमें किसी और व्यक्ति का या सरकार का हस्तक्षेप नहीं होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी।